नमस्ते। आखिर कैसे बनता है ये इंसुलिन? ये इंसुलिन जो होता है नॉर्मली हमारे शरीर में एक ग्लैंड होती है जिसको हम बोलते हैं पेनक्रियास, जो इसे रिलीज करता है। इस इंसुलिन का काम क्या है? हमारी बॉडी में अगर एक्सेस ग्लूकोज आ जाए, एक्सेस शुगर आ जाए, तो इसे कन्वर्ट कर देता है ग्लाइकोजन में। बट जब कभी कुछ पर्सन जिसमें ये इंसुलिन बनना कम हो जाए या ऑलमोस्ट बंद हो जाए, यानी कि उनकी ग्लैंड सही से काम नहीं कर रही है, यानी पेनक्रियास सही से काम नहीं कर रहा है, तो ऐसे पर्सन क्या हो जाते हैं, डायबिटिक हो जाते हैं। उन पर्सन को इंसुलिन आर्टिफिशियली बाहर से इंजेक्शन की फॉर्म में लेना पड़ता है। तो आखिर ये इंजेक्शन की फॉर्म में इंसुलिन आ कहाँ से रहे हैं, कैसे बन रहे हैं? सबसे पहले बहुत टाइम पहले ये इंसुलिन कैसे बनाए जाते थे या कैसे एक्सट्रैक्ट किए जाते थे? जो स्लॉटर्ड कैटल्स या पिग्स, यानी कि जो कैटल और पिग्स जिनको काटा जाता था, उनके पर्सन, उन एनिमल के पेनक्रियास से इस इंसुलिन को एक्सट्रैक्ट किया जाता था और फिर इसे ह्यूमन बीइंग यूज करते थे। बट because वो क्या था, एनिमल सोर्स था, उसकी वजह से इन पर्सन्स में कुछ ना कुछ एलर्जी या कुछ रिएक्शंस स्टार्ट या देखना दिखाई हमें देने लगा। तो फिर हमें इसका दूसरा ऑल्टरनेट देखना पड़ा। तो तब आया रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, जिसको हम क्या बोलते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग। आज की डेट में इसकी मदद से हम बहुत सारे अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट्स लार्ज स्केल में, बहुत लार्ज नंबर में बना सकते हैं। तो उसी के थ्रू इसको बनाया जाता है। इसे समझने के लिए पहले देखिए इंसुलिन की स्ट्रक्चर क्या होती है। आपको दिखाई दे रहा होगा इंसुलिन क्या होता है, तीन चेन का बना होता है, chain A, chain B and chain C. जब हमारी बॉडी में ये बनता है तो इमेच्योर फॉर्म में बनता है, यानी इनएक्टिव फॉर्म में, जिसमें चेन ए बी सी इस तरह से जुड़ी होती है। जब इसमें से चेन सी रिमूव हो जाती है तो ये क्या हो जाता है, एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट होता है और अपना काम करना शुरू करता है। तो यानी कि आर्टिफिशियली हमें चेन ए और चेन बी चाहिए इसको बनाने के लिए। सबसे पहले एली लिली कंपनी, इन्होंने 1983, 1983 में क्या किया, चेन ए और बी को लैब में माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी कि कुछ बैक्टीरिया के अंदर डाल के लार्ज स्केल पर प्रोड्यूस किया इनको। फिर इन दोनों को आपस में जोड़ दिया कुछ पर्टिकुलर बॉन्ड से, जिनको हम बोलते हैं सल्फर बॉन्ड, जिसकी मदद से लास्ट में हम एक फुली एक्टिव फॉर्म में इंसुलिन मिल जाता है। तो ओवरऑल अगर आप समझना चाहें तो क्या किया जाता है, लैब में इस इंसुलिन की चेन ए और बी को लार्ज स्केल में प्रोड्यूस करके आपस में जोड़ देते हैं और इस तरह से हमें आर्टिफिशियली मार्केट में इंसुलिन प्रोवाइड होता है। सो, इसी तरह से कुछ और आप अगर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से मुझे अपने टॉपिक्स या इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जिसके बारे में आप सच्चाई जानना चाहते हैं ज़रूर से कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उनके बारे में भी आपको जानकारी देने की कोशिश करूंगी। नमस्ते।